Hello friends, welcome back to our YouTube channel safety standard Vinay. Friends, आज हम लोग बात करने वाले हैं Heat stress के बारे में। इसमें हम जानने वाले हैं कि आपके workplace पे जहां आप काम कर रहे हो वहां पर आप Heat stress को कैसे प्रिवेंट कर सकते हो, कैसे रोक सकते हो। फ्रेंड्स, जैसे कि आप सबको पता होगा कि कहीं भी हम अगर किसी कंस्ट्रक्शन साइट पे काम कर रहे हैं तो ज़्यादातर हमें धूप में ही काम करना पड़ता है। उस दौरान टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा होता है और आदमी डायरेक्ट सनलाइट में काम कर रहा हो तो उसका बॉडी टेम्परेचर कोल्ड नहीं हो पाता है या टेम्परेचर मेंटेन नहीं हो पाता है, तो उस दौरान Heat stress होने का संभावना बढ़ जाता है। अगर बहुत तेज़ धूप है और वर्कर काम कर रहे हैं तो उन्हें ऑक्यूपेशनल इलनेस या इंजरी हो सकती है। Heat stress की वजह से heat stroke, heat exhaustion, heat cramps या हीट रैशेस हो सकते हैं। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं ऐसे 12 टिप्स की जिसकी मदद से हम Heat stress को रोक सकते हैं या प्रिवेंट कर सकते हैं। तो पहला होगा क्रिएट ए Safety पॉलिसी। इसमें ऑर्गेनाइजेशन को सबसे पहले ये समझना है कि वर्किंग इन्वायरमेंट क्या है और उसको किस हिसाब से इन्वायरमेंट Safety पॉलिसी बनाना है। सेकेंड होगा रिव्यू एंड चेंज। इसमें आपको जो भी नए पॉलिसी है उसको आइडेंटिफाई करके आपको इम्प्लीमेंटेशन करना है और फिर उसको पीरियोडिकली रिव्यू करना है ताकि जो भी नए अपडेट या चेंजेस हैं वो आप कर सको। 3 नंबर में होगा ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर। मतलब आपको हर 15 से 20 मिनट के बाद एक गिलास पानी पीना है, चाहे आपको प्यास लगी हो या ना लगी हो, पानी आपको पीना अनिवार्य है। चौथे नंबर पे होगा वियर कूलिंग अपेरल। मतलब आपको जो भी कूलिंग रिलेटेड जैकेट है या वेस्ट है वो आपको हॉट इन्वायरमेंट में पहनना है ताकि आपको इमीडिएटली कूलिंग रिलीफ हो सके। यानी कि जब भी आप हॉट वर्क कर रहे हो या डायरेक्ट सनलाइट में काम कर रहे हो तो आपको ये क्लॉथ पहनना है ताकि आपको कूल रिलीफ हो सके। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से प्राप्त हो सके। पाँचवें नंबर पे होगा अवॉइड बेवरेज, यानी कि चाय, कॉफ़ी या अल्कोहल या स्पाइसी या सोडा, इन सभी चीज़ों को अवॉइड करना है। छठे नंबर पे होगा रेस्ट रूम। इसमें आपको अपने वर्क साइट पे एक रेस्ट रूम बनाना है ताकि वर्कर अपने आप को उसमें बैठकर अपने बॉडी टेम्परेचर को कूल डाउन कर सकें। उसके बाद हो जाएगा सातवें नंबर पे कोल्ड शावर, यानी कि आपको जो आपका वर्क प्लेस है जहाँ बहुत ज़्यादा Heat है या हाई ह्यूमिडिटी है तो ऐसे कंडीशन में कोल्ड शावर अरेंजमेंट करना है। इसके बाद होगा आठवें नंबर पे लेस स्ट्रेनस वर्क। जैसे कि आपको पता होगा कि गर्मी के टाइम पे सूरज का जो किरण होता है वो 1 से 4 के बीच में बहुत ही ज़्यादा तेज़ होती है या बहुत ही ज़्यादा तेज़ लगती है। तो इस समय में कम से कम आपका जो बाहर का काम है उसको एकदम कम से कम करना है या उससे बचना है। उस दौरान आप जो भी बिल्डिंग के अंदर का काम है या आपके वर्क प्लेस पे जो अंदर अंदर का काम है, जहाँ छाया हो वहाँ आप काम कर सकते हो। 9 नंबर पे होगा लेवल ऑफ हीट एक्सपोजर। इसमें आपको जो भी वर्कर्स हैं जो लगातार धूप में काम कर रहे हैं उनके कार्य के समय को या वर्कलोड को थोड़ा कम कर देना है ताकि Heat में वो एडजस्ट कर सकें। 10वें नंबर पे हो जाएगा एजुकेशन। इसमें आपको जितने भी आपके मैन पावर हैं सबको एजुकेटेड करना है या सिखाना है कि जो भी Heat रिलेटेड सिम्टम्स है वो कैसे पहचानना है और किस तरीके में कौन सा मेडिकल हेल्प चाहिए या आपको किससे संपर्क करना चाहिए या उसका फर्स्ट एड क्या है, ये सब के बारे में उन लोगों को बताना है। 11वें नंबर पे हो जाएगा सन ग्लासेस एंड हैट। इसमें आपको श्योर होना है कि धूप में जो भी वर्कर हैं जो जॉब कर रहे हैं उनको अल्ट्रा वायलेट प्रोटेक्टेड सनग्लास पहनाना है और ये श्योर करना है कि उन्होंने सही तरीके से पहना है कि नहीं और Heat से बचने के लिए हार्ड हैट लगाया है कि नहीं, ये आपको कंफर्म करना है, श्योर करना है। आपके जो भी वर्कर धूप में काम कर रहे हैं उनके साथ जाके ये चेक करना है। 12वें नंबर पर हो जाएगा स्टे इन्फॉर्म। इसमें आपको अपने एरिया में लोकल न्यूज़ को चेक करते रहना है और जो भी आपका वेदर कंडीशन है वो आपको पता होना चाहिए ताकि आपके जोन की जो भी Heat अलर्ट है वो आपको पता रहे और आप अपने वर्कर को बता सको और इन्फॉर्म कर सको। और आपको अपने फ़ोन में भी करंट का जो वेदर कंडीशन है वो चेक करते रहना है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।